हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel cdp_queen_himanshi_mam पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ईवीएस में भारत के प्रमुख मेले और त्योहारों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। देखते हैं पहला, भारत में पहला होता है महाकुंभ का मेला। महाकुंभ के मेले के बारे में थोड़ी बात करते हैं। चार स्थानों पर इसका आयोजन किया जाता है। पहला होता है प्रयागराज में, जो किस नदी पर होता है? गंगा एवं यमुना नदी पर होता है प्रयागराज में। दूसरा होता है हरिद्वार में, नदी कौन सी है? गंगा। तीसरा उज्जैन में होता है शिप्रा नदी पर, और चौथा नासिक में होता है गोदावरी नदी पर। तो एक बार और उनको देख लेते हैं दोस्तों। भारत में कितने महाकुंभ होते हैं? महाकुंभ होते हैं चार। कौन से? प्रयागराज, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक। नदियाँ देख लेते हैं। प-, प्रयागराज में गंगा यमुना नदी पर होता है, हरिद्वार में गंगा पर होता है, उज्जैन में शिप्रा नदी पर होता है और नासिक में गोदावरी नदी पर होता है। आगे देखते हैं, महाकुंभ विश्व का सबसे बड़ा मेला है। ये पॉइंट नोट कर लेना दोस्तों। महाकुंभ जो है विश्व का सबसे बड़ा मेला है। ये आयोजन प्रत्येक बारह वर्ष में, अर्धकुंभ का आयोजन प्रत्येक छः वर्ष में होता है। महाकुंभ का आयोजन कितने वर्ष में होता है? बारह वर्ष में किया जाता है। और जो अर्धकुंभ होता है उसका आय-, आयोजन प्रत्येक छः वर्ष में किया जाता है। छः वर्ष के बाद में मतलब इनका आयोजन होता है। आगे चलते हैं। आगे है एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला। किस बारे में बात की जा रही है? एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला होता है सोनपुर बिहार में। कहाँ होता है? सोनपुर बिहार में। दोस्तों, अगर हमारी मेहनत और आपकी मेहनत ईमानदारी से हो रही है तो आपको इस क्लास से कम से कम दो से तीन क्वेश्चन मिल जाएंगे एग्जाम में। तो आप इसको नोट करके रख लेना या फिर हमारी क्लास को देखते रहना, दो या तीन बार देख लेना तो भी आपके क्वेश्चन हो जाएंगे जो वहाँ पर आएंगे। चलते हैं आगे। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ होता है? सोनपुर बिहार में। नौचंदी का मेला कहाँ पे होता है? मेरठ में होता है। पुष्कर मेला कहाँ होता है? अजमेर राजस्थान में। पुष्कर मेला होता है अजमेर राजस्थान में। देवा शरीफ मेला लगता है बाराबंकी में। कहाँ लगता है? ये स्थान है बाराबंकी में देवा शरीफ। कजरी मेला कहाँ लगता है? मि-, मिर्जापुर में। कहाँ लगता है? मिर्जापुर में। शाकंभरी मेला लगता है सहारनपुर में। कहाँ लगता है? शाकंभरी मेला सहारनपुर। कंस मेला मथुरा। आगे लट्ठमार होली कहाँ पे होती है? बरसाना में होती है, मथुरा और बरसाना में। ये जिनमें निशान लगा रहे हैं उनको जरूर याद करना है। एक नौचंदी का मेला, पुष्कर मेला दो, एक लट्ठमार होली तीन और एक कजली। कजली होता है महोबा में। एक बार और देख लेवा, देखते हैं। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला होता है सोनपुर बिहार में। नौचंदी मेला होता है मेरठ में। पुष्कर मेला होता है अजमेर राजस्थान में। देवा शरीफ मेला होता है बाराबंकी में। कजरी मेला होता है मिर्जापुर में। शाकंभरी मेला होता है सहारनपुर में। कंस मेला होता है मथुरा में। लट्ठमार होल-, होली होती है बरसाना मथुरा में। और कजली मेला होता है महोबा में। आगे चलते हैं।
आगे है बाली यात्रा होती है उड़ीसा में, बैसाखी पंजाब में, और कलिंजर मेला होता है बांदा में, और दादरी मेला कहाँ पे होता है? बलिया में। लक्ष्मण मेला होता है लखनऊ में। तो दोस्तों ये मेला आप लोग याद रखना, बाली मेला उड़ीसा, बैसाखी पंजाब, कलिंजर मेला बांदा में, और दादरी मेला बलिया में, और लक्ष्मण मेला लखनऊ में। अब बात कर लेते हैं भारत के प्रमुख पर्व के बारे में। देखते हैं ओणम कहाँ का पर्व है? केरल का। ओणम केरल में मनाया जाता है, ओणम केरल, याद करते हैं ना साथ में। ओणम कहाँ का है? केरल का है। पोंगल कहाँ का है? तमिलनाडु का है, पोंगल तमिलनाडु। साथियों एक और होता है, एक तो पोंगल हो गया तमिलनाडु का, एक होता है अट्टुकल पोंगल जो कहाँ पे होता है? केरल में होता है। दोबारा सुन लेना, पोंगल तो है तमिलनाडु का, लेकिन एक होता है अट्टुकल पोंगल, वो कहाँ पे मनाया जाता है? वो मनाया जाता है केरल में। आगे चलते हैं बिहू, ये कहाँ पे होता है? असम में। रथ यात्रा कहाँ निकाली जाती है? उड़ीसा पुरी में निकाली जाती है, जो भगवान जगन्नाथ से संबंधित है रथ यात्रा। आगे है छठ पूजा, ये तो सबको पता है ये कहाँ पे मनाई जाती है, ये बिहार में होता है और ये सूर्य देवता को समर्पित होती है छठ पूजा, बिहार में इसकी पूजा की जाती है। आगे चलते हैं, आगे है सरहुल मेला, मतलब कि सरहुल पर्व जो है ये होता है झारखंड में। लोसांग होता है सिक्किम में, और सागा दावा ये होता है सिक्किम में, बौद्ध धर्म से संबंधित पर्व है ये। सागा दावा पर्व किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित है और ये सिक्किम में मनाया जाता है। हार्नबिल ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, निशान लगा लेना, लिख के रख लेना, याद करके जाना दोस्तों। हार्नबिल फेस्टिवल कहाँ का है? नागालैंड का है। कहाँ का? नागालैंड का फेस्टिवल है हार्नबिल। और हरेला उत्तराखंड, याद रखना। दोबारा देखते हैं, सरहुल झारखंड, लोसांग सिक्किम, सागादावा Sikkim, Hornbill festival Nagaland, Harela festival Uttarakhand. आगे देखते हैं नवरोज त्यौहार पारसी धर्म से संबंधित है, ये भी बहुत बार पूछा जाता है। नवरोज किससे संबंधित है? पारसी धर्म से संबंधित है। इसको बलबन ने प्रारंभ किया था। आगे भारत में पाई जाने वाली सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? गौड़। और थारू जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है। कौन सी जनजाति? जो ये थारू जनजाति होती है दीपावली को किसके रूप में मनाती है? शोक के रूप में मनाती है। अब देखते हैं आगे। आगे भारत मतलब जो भारत के राज्य हैं उनके महत्वपूर्ण लोक नृत्य के बारे में हम बात करने वाले हैं, तो देख लेते हैं एक बार इनको। मध्य प्रदेश में होता है पंडवानी और गणगौर नृत्य। कौन कौन से होते हैं? पंडवानी और गढ़लौर गणगौर नृत्य। आगे असम में होता है बिहू, उत्तर प्रदेश में नौटंकी, गुजरात में गरबा, कर्नाटक में यक्षगान। अब याद कौन कौन से आपको जरूर करने हैं? एक तो हो गया बिहू, एक हो गया नौटंकी, एक हो गया गरबा, एक हो गया यक्षगान। ये सारे इनके ऊपर टिक लगा रहे हैं। साथियों सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन जिन पे पर हम टिक लगा रहे हैं वहाँ से क्वेश्चन मिलना लगभग तय है, इतना याद रखना आप। पंजाब का है भांगड़ा और गिद्दा, राजस्थान का है कालबेलिया घूमर, ये अब की बार काफ़ी एग्जाम में पूछा जा रहा है कालबेलिया।
ये कई सारे एग्जाम में हमने देख लिया, लगातार आ रहा है। कालबेलिया कहाँ का है? राजस्थान का। घूमर, तेरह ताली और भवाई नृत्य ये सब कहाँ के हैं? राजस्थान के। आगे देखते हैं अब है महाराष्ट्र का है तमाशा और लावड़ी नृत्य। तमाशा और लावड़ी कहाँ का है? महाराष्ट्र का। उत्तराखंड का कजरी और छोलिया। जम्मू कश्मीर का कुंद डांडी नाच और रऊफ। रऊफ कहाँ का है? जम्मू कश्मीर का। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है रऊफ, याद रखना। हिमाचल प्रदेश का है छपेली, दांगी और थाली। कौन कौन से हैं? छपेली, दांगी और थाली नृत्य कहाँ के हैं? ये सब हिमाचल प्रदेश के हैं। बिहार का है छऊ विदेशिया जाट जाटनी। कौन सा है? छऊ विदेशिया जाट जटनी। आगे देखते हैं केरल। केरल का कथकली और मोहिनीअट्टम मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहने वाला ये। कथकली और मोहिनीअट्टम कहाँ के हैं? केरल के हैं। आगे देखते हैं नागालैंड का है लीम और छोंग। आगे है पश्चिम बंगाल, जात्रा, ढाली और छाऊ। आगे गोवा, मंदी और डकनी। आगे चलते हैं आंध्र प्रदेश का है कुचिपुड़ी, यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। झारखंड का है विदेशिया और छऊ। उड़ीसा का है उड़ीसी और घुमरा। और छत्तीसगढ़ का है पंथी नृत्य। तो साथियों आपको नृत्य करा दिए हमने और मेले करा दिए। अब देखते हैं आगे। आगे कुछ दिवस हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहने वाले हैं हमारे लिए, मतलब हमारे एग्जाम के लिए काफ़ी। ये सब जितने भी दिवस हम आपको कराने जा रहे हैं सब पर्यावरण से संबंधित हैं। कोई सप्ताह है, कोई दिवस है, मतलब जो भी मनाए गए हैं पूरे विश्व में या फिर भारत में, तो इनको आप नोट जरूर कर लेना, नोट डाउन करके रख लिया। या आपको अभी तो काम देंगे देंगे, आगे चल के सुपर टेट में भी आपको यही सब दिवस आने वाले हैं काम में। तो पहला देखते हैं, दो फरवरी को मनाया जाता है विश्व आर्द्र भूमि दिवस। हो सकता है आपको इस यहाँ पे थोड़ा कम दिखाई दे दोस्तों, नेटवर्क प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पे होगा विश्व आर्द्र भूमि दिवस। उसके बाद है तीन मार्च, इस दिन मनाया जाता है विश्व वन्य जीव दिवस। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं सारे के सारे दिवस, याद करते जाना। दो फरवरी को है विश्व आर्द्र भूमि दिवस। कौन सा है? विश्व आर्द्र भूमि दिवस। तीन मार्च को है विश्व वन्य जीव दिवस। बीस मार्च को है विश्व घरेलू गौरैया दिवस। इक्कीस मार्च को है विश्व वानिकी दिवस। बाईस मार्च को है दोस्तों विश्व जल संरक्षण दिवस। तेईस मार्च को है विश्व मौसम विज्ञान दिवस। सात अप्रैल को है विश्व स्वास्थ्य दिवस। दोबारा देखते हैं, दो फरवरी को है विश्व आर्द्र भूमि दिवस, तीन मार्च को है विश्व वन्य जीव दिवस, बीस मार्च को है विश्व घरेलू गौरैया दिवस, इक्कीस मार्च को है विश्व वानिकी दिवस, बाईस मार्च को है विश्व जल संरक्षण दिवस, तेईस मार्च को है विश्व मौसम विज्ञान दिवस, सात अप्रैल को है विश्व स्वास्थ्य दिवस। याद करते हैं ना साथ में दोस्तों।
आगे है दस अप्रैल को मनाते हैं जल सं, जल संसाधन दिवस। दस अप्रैल को क्या मनाते हैं? जल संसाधन दिवस। बाईस अप्रैल को मनाया जाता है पृथ्वी दिवस। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको टिक लगाकर याद कर लें अभी के अभी। बाईस अप्रैल को मनाते हैं पृथ्वी दिवस। आठ मई को मनाया जाता है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस। कौन सा दिवस है? विश्व प्रवासी पक्षी दिवस आठ मई को मनाया जाता है। बाईस बाईस मई को है विश्व जैव विविधता दिवस, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बाईस मई को मनाते हैं विश्व जैव विविधता दिवस। आगे चलते हैं, आगे है इकतीस मई, इसको मनाया जाता है तंबाकू मुक्ति दिवस। कौन सा दिवस है ये? तंबाकू मुक्ति दिवस इकतीस मई। पाँच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। ये तो हर बार पूछा ही जा रहा है लगातार कितने सालों से। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को। आठ जून को मनाते हैं विश्व महासागर दिवस। दस जून को मनाया जाता है विश्व भूगर्भ दिवस। आगे चलते हैं, जुलाई का प्रथम सप्ताह में मनाया जाता है वन महोत्सव। जो जुलाई का प्रथम वीक होता है उसमें हम क्या मनाते हैं? वन महोत्सव मनाते हैं। ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस। तेईस जुलाई को मनाया जाता है विश्व बाघ दिवस। बारह अगस्त को मनाते हैं विश्व हाथी दिवस या फिर राष्ट्रीय युवा दिवस। विश्व हाथी दिवस या फिर युवा दिवस मनाया जाता है बारह अगस्त को। याद रखना। सोलह सितंबर को मनाया जाता है विश्व ओजोन ओजोन दिवस। सोलह सितंबर मोस्ट इम्पोर्टेंट, सोलह सितंबर, सोलह सितंबर विश्व ओजोन दिवस याद कर लो अभी के अभी। इक्कीस सितंबर है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस। बाईस सितंबर है विश्व गैंडा दिवस। दो से और आठ अक्टूबर के बीच मनाया जाता है वन्य जीव सप्ताह, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वन्य जीव सप्ताह कब मनाते हैं? दो से आठ अक्टूबर के बीच में मनाया जाता है वन्य जीव सप्ताह। तो आपको कौन कौन से याद करने हैं दोस्तों इस इस वाली पीडीएफ में? इसमें याद करना है एक तो आपको सोलह सितंबर याद करना है विश्व ओजोन दिवस, इसको अभी कभी याद कर लीजिए। एक याद करना है दो से आठ अक्टूबर वन्य जीव सप्ताह। आगे चलते हैं, पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है नेशनल डाल डॉल्फिन डे। कब मनाते हैं इसको हैं? पाँच अक्टूबर को मनाते हैं नेशनल डॉल्फिन डे। सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व खाद्य दिवस। कौन सा दिवस है? सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस, ये इंपॉर्टेंट है। आगे है उन्नीस से अठारह, उन्नीस अक्टूबर से अठारह नवंबर तक मनाया जाता है राष्ट्रीय पर्यावरण जागरूकता माह। कौन सा माह मनाते हैं? उन्नीस अक्टूबर से अठारह नवंबर तक मनाया जाता है राष्ट्रीय पर्यावरण जागरूकता माह। इसके बाद है बारह नवंबर, बारह नवंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय पक्षी दिवस। कौन सा दिवस होता है? राष्ट्रीय पक्षी दिवस। छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस। छब्बीस नवंबर मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, याद कर लो दोस्तों। इसको मनाते हैं विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस। दो दिसंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस। कौन सा दिवस है? राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस दो दिसंबर। पाँच दिसंबर को मनाया जाता है विश्व मृदा दिवस। कौन सा दिवस है? पाँच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस। और दस दिसंबर को मनाया जाता है मानवाधिकार दिवस। दस दिसंबर को मनाते हैं मानवाधिकार दिवस।
तो दोस्तों, आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। बताना कमेंट बॉक्स में आज की क्लास आपको कैसी लगी और क्लास देखने के लिए धन्यवाद। आप लोग ईमानदारी के साथ अपनी मेहनत कीजिए और हमारी क्लासों को लेते रहिए। आपको अधिकतर यहीं से सारे के सारे क्वेश्चन मिलने वाले हैं जो हमने आपके लिए क्लासें डाल रखी है। अगर आपने नहीं देखी हैं तो जाइए प्लेलिस्ट में और पीछे की सारी की सारी क्लास देखिए। उम्मीद है कि आपको तीस के तीस क्वेश्चन यहीं से देखने को मिलेंगे। और अगर आप नए जुड़े हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Bye bye.